इस वक्त बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, हम बड़ी खबर की बात कर रहे हैं, बिहार की रान्दिती से जुड़ी हुई नितीश कुमार ने अपना इस्तीफा सौप दिया है राजिपाल को और इसके बाद तेजिस्वी आदोस से मुलाकात करने पहुंचे हैं और थोड़ी देर में नितीश से जिस्तीफी आदोस साजा प्रेस कांफरेंस करेंगे, इस अलाइंस को तूटने के कई सारे कारण बताए जा रहे हैं, कहा जा रहा है फैसला लेने की जो स्वतंतरता थी, वो नितीश कुमार को इस बार अलाइंस में नहीं मिली, क्योंकि इस शुनाओं में जो स्टीटे हैं वो बीजेपी की जादा थी, जड्यू की कम थी, इसलिए भले ही मुख्यमंतरी के तौर पर नितीश कुमार को जिमेदारी दी गई हो, लेकिन बीजेपी ने निंतर्ण जो है, वो पक्रबर करार रखा, दोनों डिप्टी सियम जो है, तारा किशुर प्रसाद की बात करें, रेडु दोबी की बात करें, उनको साथ पर रखा गिया, तो एक शत्र नेतर्ण को जो है, चुनोती देने की कोशिश वीजेपी की तरब से की गई, हाला कि नितीश कुमार चुप बने रहे, लेकिन जो दर्ध है वो बाद में, सामने आया भी, इसके लवा भाश्पा ने नितीश कुमार के लंबे समय तक साथी और पूर नितीश सेम सुशिल मोदी को भी विहार की रा निती से बाहर कर दिया, कई सारे कारण बताए जाते हैं, भाश्पा के इन कदमों की वज़े से नितीश के लिए सरकार पर पूरी तरह से निंतर रख पाना काफी मुश्किल हो रहा था, सुशिल मोदी जो है, सुशिल मोदी जो पहले बिटीशियन थे और पूराने साथी नितीश कुमार के, उनकी गेर मवजुदगी में नितीश के लिए अपनी मर्जी से कैमिल मंतरियों को चुदना भी कठीन राहा है, तो एक शत्र जो राज होता है, वो नितीश इस बार नह जो जेडियों के बाकी निताओं को भी अखरने लगा था, इस साल मार्च में भाजपा और जेडियों के वीज रिष्टों में और दरार आई, इसकी पहली जलक जलक जो है, विधान सभा, अध्यक्ष, विजय सिनहा और नितीश कुमार के वीज में जो जोक हुई थी, कई सा एक कारण है, जो एलाइंस टूटा है, और इस्तीफा सौब दिया है नितीश कुमार ने ते जिसमी आदों से मुलाकात करने उनकी घर पहुंचे है, थोड़ी देर में दोनों ही निता प्रेस कॉर्पेस करेंगे और कहा जा रहा है, जो जेपी नडड़ा है, तो नितीश कुमार जो है, ते जिसमी आदों के घर पहुंचे हैं, बाच्चीत हो रही, कुछी दिर में दोनों साजा प्रेस कॉंफरेंस करेंगे, हम इसी खबर पर लगातार बनेंगे, फिलाल वक्त एक ब्रेक का है, फॉरन ल आप देख रहे है, के नियोज, खबरों का सार्थी आज़ादी के अमरुत महुत्सव के तहर, 13 से 15 अगस्ता, एक स्पेक्शल मूमें, हर घर तिरंगा का आयोजन किया जा रहा है, तिरंगा हमें जोडता है, हमें देश के लिए कुछ करने के लिए प्रेजित करता है आईए आज़ादी के अमरुत महुत्सव का जश्न मनाए, घर घर तिरंगा फेराए तिरंगा हमारा स्वाब इमान, तिरंगा हर भारतिये की पहचान, तिरंगे में हैं आज़ादी की खुश्बू, घर घर अलग जगाए मैं आपसे अपील करता हूँ कि इसे हर घर तिरंगा भ्यान में बढ़ चड़ कर भाग ले, आज़ादी के इस पर्व को दूमधाम से बनाए आज़कर दिनना हर भुपने दिननना हर भाओ, दिननना हर शहर दिनना लहरा है देखें, कौन ने अखिलाडीया है समझा देते हैं प्यार से समझाएंगे यह तो अपनी स्वाँ है जुबान एक हो, तो तिल भी एक होने चाहिए विमल, बोलो जुबा के सुरी बड़ी मस्त है बावर्ची न्यूट्री सोया बड़ी इसमें है हाई प्रोटीन जो खाने को बनाए एक हेल्थी डायेट और टेस्ट में बड़ी मस्त है जहां इंडिया करे सलेबरेशन वहां होए टशन का जशन राज्श्री इलाई जी टशन का जशन आप देख रहे हैं के नियूज खबरों का सार्थी बरेके बाद एक बार फिर आपका स्वागत है और हम बात कर रहे हैं बिहार की रांदीती से जुड़ी हुई नितीश कुमार ने इस्तीफा सौप दिया है और अब वो तेजिस्वी आदों के घर पहुँचे हैं उसे बुलाकात करने बैठक जारी है कुछी देर में दोनों ही निता प्रेस कॉंफरेंस करेंगे बड़ा सियासी घटना करम हुआ है बिहार में बिहार के मुख्य मतरी मितीश कुमार ने इस्तीफ़ा सौप दिया है और साथी साथ दावा भी पेश किया है जैसा के हम कह रहेते कि आज ही दावा भी पेश किया जा सकता है और 160 विधायकों की बात कही ये पत्र सौपा है इसी खबर पर हमारे साथ कॉंग्रिस पार्टी के बिहार के प्रवक्ता असित नात तिवारी जी जुड़ गए हैं असित नात जी बड़ा घटा करम और इसे कही ना कहीं ये माने कि जो महाराश्टा में पिछले दिनों को हुआ जहां शिव सेना और बिजेपी की तलखी देखने को मिली उसके बाद बिजेपी सत्ताय में आ गई उससे सबक लिया नितिश कुमार ने और नितिश कुमार को ये लगने लगा है कि 2024 के पहले कहीं हम ऐसी मजबूत इस्तिनी में ना रहें और जैसा कि पहले देखने को हुआ त कि वापस कोशिश करेंगे असित नात जी से जुड़ने की कॉंगर्स पार्टी की प्रवक्ता है तो बड़ी खबर की बात कर रहे हैं कि नितिश कुमार ने स्तीफा सौब दिया है जिस वी यादों से मिलने पहुंचे हैं बैठक दोनों की भी चल रही है कुछी देर में कि रावड़ी आवास पर इस वक्त नितिश कुमार पहुंचे हुए हैं और विहार बहुत जल एक नई सटो रखार नजर आने वाली है केकि संख्याबल जो है कहीना कहीं दर्शाता है जो भ॥म्थ काुट्रा है — ओर उस लिहास से जो संख्याबल है वो करीब करीब 160 है जैसा कि गा गिया है 160 विधायकों का पत्र जो है समर्थन पत्र वो राज़पॉल को सौंपा गया है वापस से आमरसाथ बिहार से कॉंग्रेस पार्टी के प्रवक्ता असित नातिवारी जुड़ गए हैं असित जी नितीश कुमार यूही कोई इसे ifyसले ने लेते हैं बहुत सोच समझ कर लेते हैं बहुत ग्यानी निता कहसके हैं मौस्ता ही ग्यानिक भी कहसके हैं जिस वगे से यह फैसला नितीश कुमार को लेना पड़ा असित जी तो पूरी तरह से खत्म कर दिया तोड़ दिया शिंदे के जरिये जिस तरह से पंजाब में अकालियों का हस्र हुआ एक और पार्टी का नाम हो ले रहे थे मैं भी भूल रहा हूँ तो नितीज जी बता रहे थे कि उसी तरह से लों ज़दियों के साथ करना चाहे थे मतलब जिसका साथ लिया जिसके घर में बैठे उसी के घर में आग लगा दी उसी के घर में पतवारा कर दिया भाजपा ने ये भाजपा का मूल चरित्र है और निटीज जी इस चरित्र को समझ गए और इसलिए अपना घर बचादा एक धर्म का काम है और निटीज कुमार जी ने अच्छा किया कि अच्छा किया कि अगे आए और कॉंग्रेस और आर जेडी इन दोनों पार्टियों ने पहले ही कह रख सब्सक्राइब और महागटवंड़न ने उनका साथ दिया है अच्छी जैसा पाहिर कहने की कॉंग्रेस और आर जेडी दोनों ही साथ में हैं कॉंग्रेस की भूंका की बारे में अगर महाराष्ट्य की बात करें वहां भी कॉंग्रेस ने कहा था कि हम बिना शर्त समर्थन कर रहे हैं यहां भी वही बात है कॉंग्रेस पाटी साफ कर दिया भिना शर्त के समर्थन है आला कि शर्तें ते जिस्सु आड़े जरूर रखेंगे तो कॉंग्रेस ही कोशिश कहीं ना कहीं यह हम भले मजबूत ना हो पाएं लेकिन बीजेपी को मजबूत ना होने दे काउगरिस की लड़ाई सिधा बीजेपी से है निस्टित तौर पर इस देश की आजादी की लड़ाई के पहले हम उस विचारदारा के खिलाफ लड़ गए थे आज देखिये अगस्त क्रांटी दिवत है और आज की दिन आपका ये सवाल बहुत अच्छा इसलिए है कि जब अगस्त क्रांटी का एलान हुआ भारत छड़ो आंदोलन का एलान हुआ तो जो जन संग है उसमें भारत छड़ो आंदोलन का विरोद किया पश्टिम बंगाल समेत तीन गाज्यों में मुस्लिम लिग के साथ जनसंग की सरकार चल रही थी पश्टिम बंगाल सरकार की मंतरी थे और उन्होंने अंग्रेजी सरकार को लिखित भरोसा दिया था कि वो पश्चिम मंगाल में भारत छोड़ो आंदोलन सफल नहीं होने देंगे और उत्पातियों को कड़ी से कड़ी सजा देंगे वो भारत छोड़ो आंदोलन कारियों को उत्पाती कहते थे शामा परसाद मुखटी तो हम तो इस विचारधारे के खिलाफ सुरू से खड़े हैं, हमारी जो हालत हो जाए, हम इन देश विरोधी गत्दारों को ताकतवर नहीं होने देंगे, अंग्रेजों के इन दलालों को ताकतवर नहीं होने देंगे, सांपरदाइक्टा की आग में जोकर देश के दो में, वहां कहीं न कहीं, जो है बीजेपी से काफी पीछे रहे गई, और जेडियू को उस वक्त भी जेडियू का कई नेताओं को बयान आया, कि विधान सभा की चुनाओं में बीजेपी के जो लोग थे, उन्होंने जेडियू कंडिनेट को हराने की कोशिश की, कई सीटों तो नितीश कुमार को यह भी लग रहा था, जो 2020 में हुआ, वो 2024 में ना हो, यह भी बड़ा कारण है, कि जेडियू चाहती 2024 के जब लोग सभाज चुनाओं हों, तो हम अजबूत इस्तिती में हों, ना कि बीजेपी फिर से जादा सीटे ले जाए, हमें पीक्षे कर दे बाजब तो धोखेывать पार्टी है यह देखें करणे के साथ क्पिया लुद बीटे पार्टी ना किरें तो 2020 के चुनाओ में अपने सभी में जदियों के साथी धोका सहर दिया चुनाओं के बाद सरकार के ला रहे जदियों को हित तोड़ने के साथ इसकरने लगे तो इन धोके बाजों से पचके कोई सहे इनके अलग हो जाए इनको अपने दर्वादे से भगा दे इसमें क्या कुना है लेकिन असी जी नितीश कुमार भी भी कोई दूद के धुले नहीं है हमेशा दो लड़ू लेकर चलते अपने हाथ में दोनों हाथों में लड़ू उनके रहते हैं मुख्यमंत्री वही नजर आते हैं चाहे अरजेडी के साथ हो चाहे बीजेपी के साथ हो क्या इस बार भविष को देखें पास तो क्या जो महागडवन्दन है उसके एक बड़ा चेहरा नितीश कुमार हो सकते हैं और इसलिए अभी से वो जो मुख्यमंत्री है वो तेजिस्वियादों को जिम्मेदारी दे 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 अब भविष्य में कौन क्या करेगा राजनीत में किसी को पता नहीं होता है कि एक वक्त भाजपा के लोग पूरुष लाल फिष्णा अड़वानी हुआ करते थे लेकिन गोवा अधिवेशन के बाद वो ओल्ड एज होम में चले गए भविष्य की राजनीत कौन जानता है भविष्य की राजनीत मुझे भी नहीं पता कि नितीश कुमार का साथ छोडती है कि वह संपरदाइक लोग पर गशłem की अधर को मार की जो हमने पहले बयान देखे काफी नितिश कुमार के एक विश्वे सनिता है बिहार की जनिता के साथ, आदमी विश्वास करता है उन पर, वो लगातार अभी जो तेजिस्वी याद उनको लेकर कह रहे थे कि करफशन के मुद्दे पर, कि ब्रश्टाचार को लेकर जो आरोप लगे हैं, आरजेटी पर उसको एक पहें, आप मुझे बताइए, औरंग जेब ने कोई गलती की, उसकी सजा मेरे गाउं के जुमन मिया को क्यों दी जाएगी, कोई बता दे, लालो परसाद यादो के तारेकाल में जो गोटाले हुए, वो नियाले में वो मामले गए, नियाले ने उसमें बजाब पर सजा दी, किसी में विरोद किया, क्या मैं नहीं किया, क्या तेजस्वी आदों ने नियाले निकाल दिया, क्या तेजस्वी आदों ने नियाले के खिलाब कोई लेख लिख लिख दिया, नहीं लिखा, उन्होंने भी उस सजा को स्विकार किया, क्या तेजस्वी आदो पर कोई भरस्ट क्योंकि आप जिसके बारे में लगातार उसके खिलाफ आवाज उठाते रहे, तमाम बयान देते रहे, आज आज उसी के साथ वापस जा रहे है। किश कुमार का महिमा मंदन भी मोदी जी करने लगे, चाम मोदी जी से अब जी जी हमारे सायोगी बता रहे हैं, अभी भी खबर आ रहे हैं, सिर्जन घोटाले को लेकर सीबी आई की टीम पटना पहुंच चुकी है, तो इसको कैसे देखते हैं अगर इस खबर को लेकर आपके अपडेट है, तो आप इसको कहते हैं, रूटीन परक्रिया है, इसमें कोई बहुत बड़ी खबर नहीं है, अच्छे सूत्रों के हमाले से खबर आ रही है, जहां बिहार में कॉग्रेस पार्टी कह रही थी, कि हमारी कोई शर्त नहीं, बिना शर्त समर्थन है, अब आरे की जो स्पीकर होगा, वो कॉग्रेस पार्टी कह रही हमारा होना चाहिए, नहीं, ऐसी कोई शर्त, मैं कॉग्रेस का प्रवक्ता हूँ, और प्रवक्ता आपको आधिकारिक तौर पे है कह रहा है, कि हमारी पार्टी ने कोई शर्त नहीं रखी है, सिवाए इसके, की बा वो रोक हटेगी, तमाम सरकारी पदों पर नियुक्तियां करनी होगी, बहाली करनी होगी, हम बस इस मुद्धे पर बात कर रहे हैं, हमने ना पंतरी पद मांगा है, ना ही हमने विदान सबाद यक्स का पद मांगा है, आपके जो भी सूत्र है, वो पूरी तरह से घलत है, घलत है, घलत है, अच्छा, असिच जी, यह साफ है कि 160 सीटों की बात वो नितिश कुमार कर रहे हैं कि 160 विधायकों का पत्र सौब दिया है, वहीं डोरे बाजी भी शुरू हो गई, डोडे डालना शुरू हो गिया है, बिजेपी के निताओं के बयान आ रहा है कि बहुत सारे ज जब तक सदन पर मुहमद स्पष्ट ना हो, एक चुनोती अपने विधायकों को साथ बनाए रखना, आर्जेटी के लिए भी, कॉंग्रेस के लिए भी और नितिश कुमार के लिए भी इस तरह का बयान कोई भी दे सकता है, बाजबाते संपर्क में अगर जदियू के नेता हैं, तो संपर्क में लिट्टी छोका का रहे हैं, क्यों भाजबा में चले गए? यह क्या पकवास है भाई, यह तब देखे, जूट बोलना, अफ़वा फैलाना, यह RSS का मूल एजेंडा रहा है, गोईबल स्वादी है, RSS के लोग, उनका सितांती यही है, कि एक जूट बोलो, उस जूट को अस्थापित करने के लिए उसको स्थापित कर दो, उसको स्था संख्या जूबल है, वो कम होने वाला है? हो रहे वह नसंख्या को साथ ही रहे उससे कम ना हो उस दिशा में ध्यान देना होगा बहुत वारत बात आपको बिहार में कॉंग्रेस पार्टी को फिर से कहीं ना कहीं नजर आने वाली एलाइंस में बहुत शुक्रिया समय निकालने के लिए तो बड़ी खबर आपको इस वक्त बता रहे हैं भी हर गिना निती से जुड़ी हुई तेजस्वी आदो के साथ नितीश कुमार की बैठर जारी है और अब जो खबर है वो रवाना हो चुके हैं आवास से थोड़ी देर में नितीश तेजस्वी आदो प्रेस कॉंफरेंस करने नितीश कुमार तो कॉंग्रेस पार्टी आर जेडी और जेडियो एक साथ महागडबंधन के तौर पर नजर आ रहे हैं और महागडबंधन की जिमेदारी नितीश कुमार को दी गई है महागडबंधन के नेता नितीश कुमार है थोड़ी दिर में प्रेस कॉंफरेंस होने वाली है तो बड़ी खबर इस वक्त रानिती से जुड़ी हुई विहार से जुड़ी हुई विहार में विहार के मुख्यमतिनी तीशकुमान ने इस्तीफा सौंप दिया है एक्चो साथ विधायकों का समर्थन पत्र भी सौंपा है और अब जो है तेजिस्वियादों से मुलाकात भी हो चुकी है अब प्रेस कॉंफरेंस थोड़ी दिर में होने वाली है दोनों ही नेताओं की साजा प्रेस कॉंफरेंस होगी और उधान लोगजन शक्ती पार्टी के जुनेता है ठिराग पास्वान और राश्टपती शासन की बात कह रहे हैं कई सारे कारण बताए जा रहे हैं इस एलाइंस को तूटने के क्योंकि इस बार जो 2020 में सरकार बनी जेडियू बीजेपी की साजा जड़बंधन में तो तब कुछ पहले जैसा नहीं था यहां पहले नितिश कुमार सियम होते थे डिप्टी सियम बीजेपी का होता था सुशील मोदी पुराने साथी नितिश कुमार लेकिन इस बार सुशील मोदी को जो है दिल्ली बुला लिया गया और वहां दो डिप्टी सियम निक्त कर दिये गए और फैसल लेना भी जो है न की बीजे पी की उसके बाद ही फैसली लिना नितिश कुमार को यह भी कहा जा रहा है जो कठिन रहा नितिश कुमार के लिए काफी वक्त तक और जो जडियू के नेता हैं उनको यह अखरने लगा स्वतंतुरता ना मिलना जो जेडियू के नेताओं को भी खराब लगने लगा था वीजेपी एक मजबूत ताकत के रूप में विहार में नजर आने लगी थी इस बार के जनादेश जो था उसमें भी बीजेपी की बहुत ज्यादा सीटे थी अलागी जेडियू से ज्यादा थी आरजेडियू से थोड़ी से कम थी सिर्फ दो सीटे बीजेपी की जेडियू से कम थी माफ कीज़ा और जड़ी से कम थी mesma टोफ कि जो थी BJP के सिबार ये कि जड़ी। जो है कही 對吧 काफी पीशे राएं गई इस बार बिकिन स्रियम नितीष्च कुमार ही रहे चाहे शी wraps सीटे कम और मेरे वही जादा है बिहार में CM के चहरे पर हमेशा नितिश कुमार नजर आए हैं और उनकी एडिलोजी जो है वो भी थोड़ी हट के है RJD और BJP से अलग एडिलोजी है नितिश कुमार की और कई बार हमने देखा NDA के तरफ से कई सारे बयान आते हैं और उन बयानों से अलग अपना बयान नितिश कुमार दे देते हैं कहाए जाता नितिश कुमार नहीं चाहते कि उनका जो खास फूर्ट मेंट है उनसे नराज हो तो कुशी देर में तेजिस्वी आदों के साथ नितिश कुमार प्रेस कॉन्फरेंस करेंगे सियम का जो पद है उस पर स्पिफा दे दिया है उससे राज़पाल को स्पिफा सौप दिया है एक सो साथ विधायकों का समर्थन पत्र भी सौपा है और जो वहुमत का आंकड़ा है वो एक सो बाइस है महस एक सो बाइस तो 122 के लिहास से कह सकते हैं कि 60 का आकड़ा बहुत ज्यादा है हाला कि भार्फी जन्ता पार्टी के निताओं की तरुस भ्यान भी आया कि कई सारे जेडियों के विधायक हमारे सब्पर्क में है अब सदन में जो भोबन इसपश्ट होगा वहाँ नजर आएगा कि कितने नेता जो 60 नेताओं की बात कही जा रही है वो आकरी 160 है तक बिजेपी कोशिश करेगी आर जेडियों के जो विधायक करम को तोड़ा जाए और बिजेपी कोशिश रहेगी एक बार फिस से चुनाओं मेदान में जाए जाए पिलाल वो आगे का घटना करम है लेकिन चैलेंज चुनोती जरूर है आर जेडि के लिए और रिजिस्ट्री आदो के साथ साथ नितिश कुमार के लिए कॉंग्रेस पार्टी के लिए भी कि उनके जो विधायक हैं वो कहीं उनसे अलग न हो जाए